दोस्तों नमस्कार, Jaitaran News में आपका स्वागत है। औपचारिक रूप से बताना चाहूँगा, मेरा नाम आई बी खान है और आप देख रहे हो जैतारण का सबसे बड़ा Jaitaran News यूट्यूब चैनल। दरअसल आज हम बिराठियांकलां में मौजूद है और सरकारी तंत्र किस तरह से काम करता है, लोग सरकारी तंत्र से किस तरह से परेशान आते हैं, उसकी बानगी आज हम आपको बताना चाहेंगे। तो मेरे साथ एक शख्सियत मौजूद है, एक भाई साहब मौजूद है, एक पीड़ित भाई साहब मौजूद है, जो 2017 से लेकर अब तक सरकारी दफ्तरों में चप्पल घिस रहे हैं। दरअसल इनकी एक कोई पुश्तैनी ज़मीन है, खेत है, कृषि खेत है, जिनके इर्द गिर्द कुछ लोगों द्वारा अतिक्रमण कर लिया गया है, जिनको लेकर इनके द्वारा लगातार 2017 से शिकायत की जा रही है, लेकिन शासन एवं प्रशासन द्वारा अभी तक इस पर कार्रवाई नहीं की जा रही है। हालांकि ग्राम पंचायत द्वारा ये बताया गया है कि उच्च अधिकारियों द्वारा आदेश मिलते ही हम उस उन आदेशों की पालना करते हुए जो संबंधित अतिक्रमण है उसको हटा दिया जाएगा, ऐसा इस बिराठिया ग्राम पंचायत के सूत्रों ने हमें बताया। भाई साहब का नाम जानना चाहूँगा।
सर मेरा नाम गंगा विशन है सर, और मैं ये बाहर अतिक्रमण किया हुआ है, पीडब्ल्यूडी की ये जगह, ये पीडब्ल्यूडी के स्वामित्व की जगह है और ये मेरा मेन रास्ता है जो रोक रखा है इन्होंने। आज दो हज़ार पच्चीस अप्रैल 2017 से लगातार मैं एसडीएम साहब, कलेक्टर साहब और राजस्थान संपर्क से मैं शिकायत करता जा रहा हूँ और हर टाइम यही कहता आ रहा है कि आपका निवारण हो गया और वहाँ से अतिक्रमण हट गया, जबकि अभी भी प्रेजेंट आज की तारीख में भी यहाँ प्रेजेंट है। आते जब यहाँ मारने कूटने की बात होती है और गवर्नमेंट की जगह से अतिक्रमण नहीं हट रहा, मेरा पूरा रास्ता रोक रखा। जो शिकायत करते है जो बढ़ता जाता है, जो शिकायत करते है जो जो अतिक्रमण बढ़ता जा रहा है। पहले छोटा सा था, थोड़ा सा था, करते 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 आज पूरा शायद मेरा हिसाब से खसरा नंबर या 308 या 307 है ये जो गवर्नमेंट का स्वामित्व में आती। ऊपर बिजली हाई पावर के बिजली के तार है, उच्च शक्ति के बिजली के तार है, गवर्नमेंट की जगह है, नहर पानी निकलने का, नहर का पानी निकलने का रास्ता है और नहर बनी हुई है, गवर्नमेंट की जगह, मेरा आम रास्ता रोक के बैठा हुआ है। और अब मेरा नाम गंगा विशन है।
आपका क्या नाम बताया आपने? आपने ग्राम पंचायत को भी शिकायत की?
मैंने सर ग्राम पंचायत को भी शिकायत की है, मैंने डीएम साहब, कलेक्टर कलेक्टर साहब को भी शिकायत की है, एसडीएम साहब को भी शिकायत की है, तहसीलदार साहब को भी शिकायत की है, पटवारी साहब को भी की है, सरपंच साहब को भी की है, वार्ड पंचों से भी निवेदन कर चुका हूँ। इसके अलावा मैंने राजस्थान संपर्क के अंदर ही गिनती नहीं सर, अनगिनत कितनी भी शिकायतें कर चुकी, जितनी बार कहते हैं बस वहाँ से यही होता है कि आपका निवारण कर दिया गया, कर दिया गया, कर दिया गया, और यहाँ देखते हैं कोई निवारण नहीं होता।
आ, मौके पर आज भी अतिक्रमण है।
आज भी अतिक्रमण मौके पे कायम है सर। और जब यहाँ तो आना ही मेरा दुर्लभ हो गया, आना ही नहीं देते। शाम सुबह आते तो शराब पिए हुए माथा फोड़ी करते हैं और अंदर जाने का रास्ता नहीं, जाने का रास्ता नहीं, तो मैं कहाँ से आऊँ, कैसे आऊँ, क्या करूँ सर।
ये स्थिति अब ये हो गई कि पोर्टल विभाग की अब आपको शिकायत करनी पड़ेगी, चूँकि आप लगातार बता रहे उनके द्वारा आपको ये कहा जा रहा है कि समस्या का समाधान किया जा चुका है, समस्या का समाधान किया जा चुका, लेकिन समस्या का समाधान नहीं हुआ।
कुछ भी समाधान नहीं हुआ सर, उल्टा हमसे ही पता नहीं क्या क्या क्वेश्चन ऐसे पूछते हैं, जबकि ये मेरी खानदानी ज़मीन है, मेरे दादा पर दादा पिताजी से मेरे हाथ आई हुई, उसके साथ गवर्नमेंट की ज़मीन पर अतिक्रमण किया हुआ है। मेरी ज़मीन को छोड़ी लेकिन गवर्नमेंट की ज़मीन पर अतिक्रमण है और उसको सरकार नहीं हटा पा रही। और गरीबों की तो सुन ही नहीं रहे, धनाढ्य लोगों की सुनते हैं, धनाढ्य लोगों की बातें करते हैं, हमारी तो कोई सुनता ही नहीं, कितनी भी शिकायतें कर चुके हैं हम।
तो ये भाई साहब बता रहे है, बिराटिया के निवासी है, वर्ष 2017 से लगातार इनकी समस्याओं को लेकर शासन प्रशासन दिगर जितने भी नीचे से लेकर ऊपर तक लगातार आपने शिकायतें की, लेकिन उन शिकायतों को आज दिन तक समाधान नहीं हुआ। भाई साहब अकेले नहीं, ऐसे ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत सारे ऐसे पीड़ित लोग हैं जिनकी कोई सुनने वाला नहीं है। लगातार दफ्तरों के आना जाना रहता है, शिकायतें करना, परेशान हो जाते हैं, लेकिन स्थिति वो के वो ढाके तीन पात वाली स्थिति। भाई साहब क्या कार्रवाई चाहते हो अब आप?
सर ये अतिक्रमण हटवाना चाहते हैं सर, मेरा रास्ता इधर से आम रास्ता है वो उसको रोक रखा है, जबकि गवर्नमेंट की ज़मीन है, उस शक्ति बिजली के तार है, नीचे करंट आने का भी डर है, हर चीज़ की समस्या, प्रशासन आके देखे तो उनको उनको पता चले क्या समस्या क्या प्रॉब्लम है। अब गवर्नमेंट की ज़मीन पे अगर ऐसे अतिक्रमण करते बैठ जाएंगे तो फिर क्या कहाँ जाएंगे, जबकि बिल्कुल पतली सी जगह है वो, उस पर अतिक्रमण करके मेरा आम रास्ता रोक रख के बैठा है। गवर्नमेंट के बहाने के आज तेरा बाप की थोड़ी गवर्नमेंट की जगह है, ऐसा करके बैठा है।
तो शासन प्रशासन जिला प्रशासन को भी इस बात पर विशेष ध्यान देना चाहिए, चूँकि बता रहे हैं कि सार्वजनिक निर्माण विभाग की ये भूमि, उस भूमि पर प्रभावशाली लोगों द्वारा अतिक्रमण किया गया।
वहाँ भी शिकायत की हुई सर,
जैसे कि आप बता रहे हैं कि निर्माण विभाग को भी इस संबंध में शिकायत की गई है, लगातार शिकायत कर रहे हैं।
सूचना दी गई।
तो बहरहाल ऐसे बहुत पीड़ित लोग हैं ग्रामीण क्षेत्रों में जिनकी कोई सुन नहीं रहा। तो बहरहाल उम्मीद करना चाहेंगे कि जो पीड़ित है इन पीड़ितों की शासन प्रशासन समय पर इनके समस्या का जो समस्या है उसका समाधान करे, है ना।
प्रशासन से निवेदन, हाथ जोड़ के निवेदन है सर कि ये अतिक्रमण को हटाया जाए और मेरा आम रास्ता खोला जाए। भाई दूसरा कोई मेरी शिकायत नहीं है, कम से कम ये जो गवर्नमेंट की ज़मीन है उसको तो खाली किया जाए सर।
ग्राम पंचायत से तो शिकायत नहीं है?
नहीं, ग्राम पंचायत से शिकायत नहीं है, लेकिन ग्राम पंचायत ये बोलती है कि हमारा हाथ में नहीं, आप एसडीएम साहब के पास जाइए। एसडीएम साहब से पर्सनल भी मिल चुके हैं, लिखित में भी दे चुके हैं, व्हाट्सअप से भी कह चुके हैं और ईमेल से भी खूब शिकायत है, कोई गिनती नहीं सर कि भाई वो बताओ। मैं 25 अप्रैल 2017 से कंटिन्यू निवेदन करता आ रहा हूँ, शिकायत करता आ रहा हूँ, हाथ पैर जोड़ता आ रहा हूँ, फिर भी सर मेरी सुनवाई नहीं हो रही।
तो उम्मीद करना चाहेंगे कि बिराटिया के जो गंगा बिशन जी है इनकी समस्या का समाधान हो। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।